जय हिंद फ्रेंड, Job Search YouTube चैनल में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में कैंडिडेट के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं, जिसमें आपकी ग्रुप सी की और बड़ी रिक्रूटमेंट आ चुकी है। साउथ वेस्टर्न कमांड जयपुर में आपकी ये रिक्रूटमेंट रहने वाली है। पहले वाली रिक्रूटमेंट का अभी तक रिजल्ट जारी नहीं हुआ है। स्किल टेस्ट का ओनली आपके एलडीसी कैंडिडेट को छोड़कर उसके पहले ही आपकी दूसरी रिक्रूटमेंट आ चुकी है। इस बार आपकी पिछली बार की जो आपकी रिक्रूटमेंट आउट की गई थी वो मेडिकल डिपार्टमेंट की आपकी रिक्रूटमेंट थी। इस बार एडमिनिस्ट्रेटिव जो डिपार्टमेंट है उसकी ये रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जो कि कंप्लीट आपकी साउथ वेस्टर्न कमांड की कभी किसी भी यूनिट में आपको पोस्टिंग दिया जा सकता है, कहीं भी आपको भेजा जा सकता है। उसकी कंप्लीट ये वैकेंसीज रहने वाली हैं, जिसको ऑर्गेनाइजेशन कर रहा है आपकी ग्रेनेडियर रेजिमेंट आपकी इसको ऑर्गेनाइजेशन करके कंप्लीट आपकी भर्ती करवा कर इसको आपको अलग अलग यूनिटों में आपको भेजा जाएगा। इसकी कंप्लीट वीडियो में कंप्लीट जानकारी लेने वाले हैं, तो वीडियो कंप्लीट देखें। स्क्रीन पे आप ये नोटिस दे सकते हैं, जो कि आपकी 25 तारीख से ये अप्लाई हो स्टार्ट हो जाएगा, जिसका ऑफलाइन फॉर्म इसका रहने वाला है। ऑफलाइन कैंडिडेट इसको फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें direct recruitment for group C defence civilian post headquarter south western command Jaipur में आपकी ये रिक्रूटमेंट आउट की गई है, जिसमें आपका फॉर्मेट के अनुसार आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा। ये कंप्लीट आपकी वैकेंसीज हेडक्वार्टर साउथर्न कमांड के एस्टेब्लिशमेंट में आपकी ये वैकेंसीज आउट की गई हैं, जो कि आप कैंडिडेट इसको अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें सेल्फ अटेस्टेड सभी डॉक्यूमेंट आपको साथ में भेजने होंगे। स्पीड पोस्ट, रजिस्टर्ड पोस्ट आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये वैकेंसीज को ऑर्गेनाइज कर रहा है ग्रेनेडियर्स रेजिमेंट आपको इसमें ऑर्गेनाइज कर रही है, जिसमें द कमांडिंग अफसर 24 ग्रेनेडियर वैशाली नगर द्वार आप जो है देख सकते हैं। पहले एग्जाम भी हुई है यहीं पे आपकी जो साउथर्न कमांड की एग्जाम करवाई गई थी जयपुर राजस्थान में ही ये आपकी। इसमें आपको 28 डेज का आपको टाइमिंग दिया जाएगा। 28 डेज के अंदर अंदर आपको इसको अप्लाई करना होगा, जो कि आपके नेक्स्ट न्यूज़पेपर में आपको देखने को मिलने वाला है, जो कि न्यूज़पेपर में आते ही आपको अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहेंगे, इसमें आप देख सकते हैं स्टेनोग्राफर की जो रिक्रूटमेंट आपकी आउट की गई है, जिसमें जनरल की टोटल आपकी पांचों पोस्ट रहने वाली है। तो स्टेनोग्राफर कैंडिडेट के लिए बहुत ही अच्छा मौका है। ट्वेल्थ पास के साथ साथ आपको स्टेनोग्राफर का कंप्लीट ज्ञान होना चाहिए। जो भी कैंडिडेट हैं स्टेनोग्राफर कंप्लीट आपको आना चाहिए। लेवल 4 की वैकेंसीज रहेगी, जिसमें आप 18 से 25 साल तक अप्लाई कर पाएंगे। और बाकी की एस सी एस टी की इसमें कोई भी वैकेंसीज नहीं है, ओबीसी की भी कोई भी वैकेंसीज नहीं है, इसलिए ओनली कैंडिडेट जो अप्लाई कर पाएंगे पूरी 5 वैकेंसी के लिए ओनली जो कैंडिडेट है जनरल कैंडिडेट ही अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की जो भी कैंडिडेट हैं 18 से 25 साल से ऊपर जो भी कैंडिडेट हैं उनको कोई भी आयु की छूट इसमें नहीं मिलने वाली है। जिसमें आप देख सकते हैं दूसरी वैकेंसीज आपकी कुक की एक पोस्ट रहने वाली है, जो भी आपकी जनरल पोस्ट रहने वाली है, जिसमें आप देख सकते हैं ये आपका दिया गया है। इसमें नीचे आपको दिया गया मैट्रिकुलेशन के साथ आपको कुक की जो भी है ज्ञान, खाना बनाने से संबंधित कंप्लीट ज्ञान होना चाहिए। 10वीं पास वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर पाएंगे।
यह भी आप 18 से 25 साल वाले ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के हो, जनरल से आप अप्लाई कर सकते हैं यदि आपकी एज 18 से 25 साल है तो। उसके बाद में नेक्स्ट वैकेंसीज है एमटीएस हेड मैसेंजर की, जो कि जनरल के लिए यही कोई आपकी एक पोस्ट रहने वाली है, जिसमें आपके मैट्रिकुलेशन आपसे दिया गया है, मैट्रिकुलेशन वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में मैसेंजर की 5 पोस्ट हैं, ये भी आपकी कंप्लीट जनरल की ही पोस्ट है, इसमें भी ओनली जनरल वाले ही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। बाकी की यदि आपकी एज 18 से 25 साल से नीची है तो आप किसी भी कैटेगरी के हों सभी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में एमटीएस सफाई वाले के लिए आपकी जनरल की आपकी एक पोस्ट है, ओबीसी की एक पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट है। टोटल 3 पोस्ट पे रिक्रूटमेंट रहने वाली है। टेंथ पास वाले कैंडिडेट इसको अप्लाई कर पाएंगे। एज आपकी इसमें 18 से 25 साल जनरल के लिए, 18 से 27 साल आपके 28 साल है वो ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए भी 18 से 25 साल ही आपकी होगी। इसके बाद में नेक्स्ट आपकी वैकेंसीज हैं चौकीदार के लिए 2 पोस्ट हैं, जो कि आपकी जनरल की रहने वाली हैं, जिसमें 18 से 25 साल वाले कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। लेवल 1 की वैकेंसीज रहेंगी, जो कि एक परमानेंट पोस्ट आपकी आउट की गई हैं। जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं इसमें ज़रूर अप्लाई करें। ऑफलाइन फॉर्म इसका रहने वाला है। एमटीएस वाशरमैन की आपकी एक पोस्ट है जनरल की, ओनली जनरल कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। जो यदि आपकी एज 18 से 25 से कम है तो आप सभी कैंडिडेट जो भी किसी कैटेगरी के हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। एमटीएस दफ्तरी की भी एक पोस्ट है जनरल की, इसमें सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आप 18 से 25 साल से कम है, टेंथ पास वाले कैंडिडेट इसको सभी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में एमटीएस चौकी जो गार्डनर है उसकी भी आपकी 2 पोस्ट हैं, जो कि जनरल की पोस्ट है। टोटल इस प्रकार से 21 पोस्ट आपकी आउट की गई हैं, जो कि 19 पोस्ट आपकी रहने वाली हैं, जो कि जनरल की, बाकी की ओबीसी की एक पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस के लिए एक पोस्ट है, बाकी की किसी कैटेगरी की आपकी पोस्ट आउट की नहीं की गई है। जनरल में सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं यदि एज आपकी 18 से 25 साल है तो। तो इसमें जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं ऑफलाइन फॉर्म इसका रहेगा। बाकी की आप एज की आप देख सकते हैं 18 से जैसे 25 साल, ओबीसी के लिए 18 28 साल, बाकी की एससी एसटी की वैकेंसीज कोई भी नहीं है, फिजिकली हैंडीकैप्ड की भी वैकेंसीज नहीं है। तो ओनली जो आपके लागू रहेगा आपका अदर के लिए, और ई एस एम जो ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट है तो उनके लिए भी 18 से 25 साल ही आपका रहने वाला है। एप्लीकेशन को भेजने के लिए एप्लीकेशन के पोस्ट पे आपको जो भी बड़ा वाला लिफाफा होगा उसके एप्लीकेशन द पोस्ट का नेम आपको लिखना होगा, कौन सी कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पे आपको अप्लाई कर सकेंगे, उसमें कैटेगरी का नाम आपको लिखना होगा। ये वैकेंसीज हर आपके जो भी आपकी कमांड है उनमें आउट की गई थी, आपने सुना भी होगा, सब जगह आपकी वैकेंसीज आउट की गई है। सब एरिया की वैकेंसीज जो बोलते हैं, सब एरिया में जो वैकेंसीज आउट की गई थी अलग अलग, उसी प्रकार से ये कमांड की वैकेंसीज आउट की गई है। साउथर्न कमांड में भी आपकी ये वैकेंसीज रहने वाली हैं, उसी प्रकार की उसी तर्ज पे आपकी ये वैकेंसीज आउट की गई हैं।
इसमें कैंडिडेट देख सकते हैं, जो भी ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं, ओबीसी का नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का होना चाहिए, उसी का अप्लाई कर सकेंगे। बाकी की आपको three passport size photograph duly self attested आपको साथ में भेजनी होगी और एक साथ में आपको जो लिफाफे पे जो भी है उसमें एडमिट कार्ड पे चिपकानी होगी, एक आपको जो भी आपका फॉर्म है उस पर चिपकानी होगी, ये सभी हिसाब से आपको भेजनी होगी। जो भी एजुकेशन सर्टिफिकेट आपको भेजने होगा, बर्थ सर्टिफिकेट जैसे आपका टेंथ का मार्कशीट है वही मान्य होगा, कास्ट सर्टिफिकेट है तो वो आपका जो भी यदि अप्लीकेबल है तो आपको भेजना है। डी एस एम कैंडिडेट है तो डिस्चार्ज वगैरह बुक है, ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट जो भी है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। फिजिकली हैंडीकेप्ट है या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वगैरह कोई है तो भी। जिस प्रकार से सभी सब एरिया में वैकेंसीज आपकी आउट की गई थी, शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट के ही एडमिट कार्ड जारी किए गए थे, उसी प्रकार आपके शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट के ही एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे, जिसकी कट ऑफ आपकी 75 या 85 से ज़्यादा रहने वाली है। इस बार आपके एप्लीकेशन फॉर्म भी बहुत ही ज़्यादा आपके अप्लाई होने वाले हैं। जो भी आपकी बेसिक क्वालिफिकेशन होगी उसी के आधार पर आपको जो कैंडिडेट है उनके हिसाब से आपको शॉर्ट लिस्टेड किए जाएंगे, उसी के आधार पर आपको एग्जाम के लिए बुलाए जाएंगे। तो जो भी कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं वो उनके अच्छे मार्क्स हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है, वो ज़रूर अप्लाई करें। इसमें आपका रिटर्न जो एग्जाम होगा वो आपके जनरल इंटेलिजेंस, आपकी रीजनिंग रहेगी, जनरल आंसर्स रहेंगे, न्यूमेरिकल रहेगा और लैंग्वेज कंप्रेशन रहेगा और उसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा। तो आप देख सकते हैं टेंथ और ट्वेल्थ लेवल का आपका इसमें स्टैंडर्ड रहेगा। यदि टेंथ लेवल की वैकेंसी है तो टेंथ लेवल का और ट्वेल्थ की वैकेंसीज है तो ट्वेल्थ लेवल का आपका जो इसमें रहने वाला है। question paper आपका हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा। आपका रिटन टेस्ट के बाद में स्किल टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट में पास वाले कैंडिडेट ही आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाए जाएंगे। इसमें आप देख सकते हैं कंप्लीट जो दिया गया है इसमें आपको चार से दो से पाँच दिन कैंडिडेट को रहना पड़ सकता है वहाँ पे, साथ ही कंप्लीट आपको करवाई जाएगी। जो भी प्रक्रिया है वो कंप्लीट आपकी एक ही साथ करवाई जाएगी, तो वहाँ से आपको दो से चार दिन रहना पड़ सकता है। तो वहाँ पे आपकी कंप्लीट जो भी आपकी रहने की व्यवस्था खुद को करनी होगी। उसके बाद में जो भी आप देख सकते हैं, जो भी करेक्टर सर्टिफिकेट है, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट है, एजुकेशन सर्टिफिकेट है या ओरिजिनल कोई भी डॉक्यूमेंट आपको साथ में नहीं भेजना है। उस टाइम में आप जैसे ही आपका स्किल टेस्ट होगा या आपका जो एग्जामिनेशन होगा तो उसके टाइम में आपको चेक किया जाएगा। कंप्लीट वो डॉक्यूमेंट जो साथ में भेज रहे हैं वो कंप्लीट डॉक्यूमेंट आपके साथ होने चाहिए, नहीं तो आप ऐसे कोई भी फर्जी डॉक्यूमेंट लगा दिया वहाँ पे यदि गलत पाए गए तो आपको वो निकाला भी जा सकता है। इसमें दो साल का प्रोविजन टाइम पीरियड आपका रहता है। प्रोविजन पीरियड में आपको कोई भी ऐसा नहीं निकाल सकता। और उसमें आपका जो मेडिकल है वो मेडिकल फिटनेस सिविल अथॉरिटी से आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनता है, जो कि आपको बहुत ही नॉर्मल, जैसे आपके सिविल अस्पताल में आपकी नॉर्मल चेकअप आपकी होती है, तो लगभग कैंडिडेट को कोई भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। कोई भी बड़ा फिजिकल आपका इसमें नहीं होने वाला है, न ही कोई मेडिकल होने वाला है। एग्जाम बेस पे ही सब कुछ सिलेक्शन होगा। एग्जाम बेस पे यदि आपका सिलेक्शन होना है तो आपने एग्जाम में अच्छे से मार्क्स प्राप्त किए हैं तो आपका आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। मल्टीटास्किंग की स्टाफ की जो भी वैकेंसीज हैं उसमें जो भी जितनी भी मल्टीटास्किंग स्टाफ की ड्यूटीज आती हैं उसमें कोई भी आपको करवाई जा सकती है, न कि आपकी ऐसे नहीं है कि आपने मैसेंजर की पोस्ट है या जो भी आपकी अदर पोस्टेज है, जैसे दफ्तरी की पोस्ट है, सफाई वाले की है, तो इसमें आपकी एमटीएस में सारी ड्यूटीज़ ये एक साथ आती हैं, एमटीएस में सभी ट्रेड आती हैं, तो उनमें कहीं भी चेंज किया जा सकता है। बाकी आपकी एग्ज़ाम वगैरह है कंप्लीट आपकी यहीं राजस्थान में, आपकी ट्वेंटी फोर ग्रेनेडियर राजस्थान जयपुर में ही आपकी ये रहने वाली है। जो भी है कंप्लीट वहाँ पे ही आपकी ये वैकेंसीज आउट की गई हैं, वहीं पे आपका एग्ज़ाम रहेगा। पिछली बार भी आपने कैफ़े कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया होगा, वहीं पे आपका एग्ज़ाम करवाया गया था, उसका रिजल्ट भी जल्दी आने वाला है, बहुत ही जल्दी उसका रिजल्ट आपको देखने को मिलने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट हैं इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, आपकी जल्दी हमारी वेबसाइट है way to job search dot com, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इससे में आपकी कंप्लीट पीडीएफ डाउनलोड कर पाएंगे और एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होते ही कंप्लीट आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी डाउनलोड कर सकेंगे। तो जो भी कैंडिडेट हैं फॉर्म जरूर अप्लाई करते रहें। हमारा टेलीग्राम ग्रुप है वो जरूर ज्वाइन कर लें। कंप्लीट अपडेट, नोटिफिकेशन, रिजल्ट की कंप्लीट जानकारी वहाँ पे अपलोड की जाती है। उससे संबंधित कंप्लीट आपको जो भी पीडीएफ है एग्जाम से संबंधित वो वहाँ पे आपको पिन मैसेज में मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं, जाके कंप्लीट डाउनलोड भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। और वेबसाइट पर भी आपको previous paper आपको डाउनलोड करने के लिए मिल सकते हैं, तो वहाँ से आप वेबसाइट पर जाकर भी आप previous paper भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसकी वेबसाइट हमारे लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, या आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। Way to job search dot com से इसकी कंप्लीट वेबसाइट दी गई है, वहाँ से आप ये फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं। जय हिंद दोस्तों।